गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी हिंदी की टीचर, आपकी Class 8 की हिंदी पाठ्य पुस्तक कदम्ब का तृतीय अध्याय अर्थात थर्ड लेसन आपको पढ़ाने जा रही हूँ, जो है शिक्षा के लिए मेरा संघर्ष। प्रस्तुत पाठ में लेखक बुकर टी वाशिंगटन पढ़ाई के लिए बहुत जागरूक रहे थे। वे अपनी शिक्षा किसी श्रेष्ठ विद्यालय से प्राप्त करना चाहते थे, लेकिन उनके घर की आर्थिक स्थिति बहुत शोचनीय थी। ऐसी स्थिति में भी लेखक ने शिक्षा प्राप्त करने के लिए जो कष्ट उठाए हैं, उनका वर्णन इस पाठ में किया गया है। एक दिन जब मैं कोयले की खान में काम कर रहा था, तब मुझे खान में काम करने वाले दो मजदूरों की बातों को छिपकर सुनने का मौका मिला, जो बर, बर्जी वर्जीनिया के किसी स्थान पर निग्रो के एक बड़े स्कूल के विषय में बातें कर रहे थे। यह पहला अवसर था जब मैंने किसी ऐसे स्कूल या कॉलेज के विषय में सुना था जो हमारे नगर के निग्रो के छोटे स्कूल से कहीं अधिक आकर्षक था। जब वे स्कूल का वर्णन कर रहे थे तब मुझे ऐसा लगा कि यह पृथ्वी का सबसे महान स्थान होगा। उस समय मुझे स्वर्ग में इतने आकर्षण प्रतीत नहीं हुए जितने कि कि वर्जीनिया के इस हैम्पटन नॉर्मल एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट में हुए, जिसके विषय में ये व्यक्ति बातें कर रहे थे। मैंने तुरंत इस स्कूल में जाने का निश्चय किया, यद्यपि मुझे यह भी पता नहीं था कि यह कहाँ और कितने मील दूर है या मैं यहाँ वहाँ कैसे पहुँचूँ। लगातार मुझे एक ही अभिलाषा प्रेरित कर रही थी कि मैं हैम्पटन में जाऊँ। एक दिन रात यह विचार मेरे मन में रहा। अठारह सौ बहत्तर के पतझड़ के मौसम में मैंने वहाँ जाने का निश्चय किया। मेरी माताजी इस बात से दुखी थी कि मैं एक ऐसे कार्य को करने जा रहा हूँ जो असंभव है, जो संभव नहीं है। कुछ भी हो, बेमन में बेमन से मेरी माँ ने मुझे जाने की स्वीकृति दे दी। मेरे पास बहुत थोड़ा धन था जिससे मैं कपड़े खरीदूं और यात्रा के लिए व्यय करूं। मेरे भाई जॉन ने जिसकी सहायता वह कर जॉन ने जितनी वह सहायता कर सकता था उसने वास्तव में उससे भी काफ़ी, किंतु वास्तव में वह काफ़ी नहीं थी। जितनी सहायता उसने की वह भी काफ़ी नहीं थी। आखिरकार वह महान दिन आ गया जब मैं हैम्पटन के लिए हैम्पटन के लिए चल पड़ा। मेरे पास एक छोटा सस्ता थैला था जिसमें कुछ कपड़े थे जो मैं प्राप्त कर सका। उस समय मेरी माताजी बीमार और कमज़ोर थी। मुझे यह आशा नहीं थी कि मैं पुनः उनसे मिल पाऊँगा, इसलिए हमारा वियोग दुखदायी था। किंतु फिर भी मैं हम पूरे समय फिर भी वह पूरे समय बहादुर बनी रही। मालटेन से हैम्पटन की दूरी लगभग 500 मील है। कभी पैदल चलकर, कभी घोड़ा गाड़ी या कारों से लिफ्ट लेकर, किसी प्रकार कई दिनों के बाद मैं वर्जीना वर्जीनिया के नगर रिचमांड पहुंचा, जो हैम्पटन से लगभग बासठ मील दूर है। जब मैं वहां पहुंचा तब बहुत थका हुआ, भूखा, मैला कुचैला हो रहा था। रात काफ़ी बीत चुकी थी। इससे पहले मैं इतने बड़े शहर में कभी नहीं आया था, इस कारण मेरी परेशानी और भी बढ़ गई थी। जब मैं रिचमांड पहुंचा तो मेरे पास बिल्कुल भी धन नहीं था। इस उस स्थान पर मेरी जान पहचान एक ऐसे व्यक्ति से नहीं, एक भी व्यक्ति नहीं था उस स्थान पर मेरा जान पहचान का। नगर के रास्तों से मैं बिल्कुल अनभिज्ञ था, मतलब मैं बिल्कुल भी नहीं जानता था। अनभिज्ञ होने के कारण जान सका कि कहाँ जाऊँ, मुझे नहीं पता था कि मुझे कहाँ जाना है। लेखक यह सोच रहा है। कई लोगों से मैंने रहने के स्थान के विषय में पूछा, लेकिन वे सब पैसा चाहते थे जो मेरे पास नहीं था। इसी कारण मैं सड़कों पर घूमता रहा। मैं आधी रात बाद सड़कों के चक्कर काटता रहा। अंत में मैं इतना थक गया कि और अधिक नहीं चल सकता था। मैं थक गया, भूखा था, किंतु हर तो हतोत्साहित नहीं था। जब मैं शारीरिक रूप से अत्यधिक थक गया तब मैंने सड़क के एक किनारे पर आ गया और फुटपाथ के चबूतरा ढूंढ चबूतरा कुछ उठा हुआ था। कुछ क्षण मैंने प्रतीक्षा की जब तक मुझे यह विश्वास नहीं हुआ कि इधर से जाने वाला कोई व्यक्ति मुझे देखेगा नहीं। तब मैं रेंग कर चबूतरे के नीचे पहुंच गया और रात बिताने के लिए धरती पर लेट गया तथा कपड़ों के थैले को तकियों तकिए का स्थान लगा लिया। लगभग पूरी रात मैंने ऐसा सुना मानो राह चलने वालों के पैर मेरे सिर पर पड़ रहे हों। दूसरे दिन प्रातःकाल मैंने स्वयं को कुछ तरोताजा पाया, किंतु मैं भूखा था। ज्यों ही इतना ज्यों ही इतना प्रकाश हो गया कि मैं अपने चारों ओर की वस्तुएं देख सकूं। मैंने देखा कि पास में एक बड़ा जहाज था। ऐसा लगा कि उसमें कच्चा लोहा उतारा जा रहा है, परंतु जहाज के पास मैं तुरंत जहाज के पास गया। मैंने जहाज के कप्तान से प्रार्थना की कि मुझे जहाज के सामान उतारने में सहायता करने की स्वीकृति दी जाए ताकि मैं भोजन या कुछ धन प्राप्त कर सकूं। कप्तान, जो एक अंग्रेज था, जो सहृदय व्यक्ति मालूम पड़ता था, सहमत हो गया। उसने नाश्ते के लिए धन कमाने हेतु मैंने काफ़ी समय तक कार्य किया उसमें। जैसे ही मुझे अब भी याद है, जैसे मालूम पड़ता कि मैंने अच्छा नाश्ता पहले, उससे अच्छा पहले नाश्ता मैंने नहीं किया था। मेरे कार्य कप्तान में इतना प्रसन्न हुआ कि उसने मुझे कहा कि थोड़ी मजदूरी प्रतिदिन करता रहूँ। ऐसा करने से मैं बहुत प्रसन्न था। मैंने कई दिनों तक उस जहाज़ पर कार्य किया। थोड़ी सी मजबूरी से भोजन खरीदने के बाद मेरे पास हैम्पटन जाने के लिए अधिक पैसे नहीं बचते थे। हर प्रकार से बचत करने के लिए मैंने चबूतरों पर सोना जारी रखा। जब हैम्पटन पहुँचने के लिए काफ़ी धन बचा लिया तो जहाज़ के कप्तान को उसकी दया के लिए धन्यवाद दिया और फिर मैं चल पड़ा। इस असाधारण घटना से मैं हैम्पटन पहुँच गया। मेरे पास अपनी शिक्षा प्रारंभ, आरंभ करने के लिए पूरे पचास सेंट फालतू थे। सेंट फालतू थे। इस बड़ी तीन मंजिल की ईंटों से बनी हुई इमारत पर पहली दृष्टि पड़ते ही मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा था। हाँ मुझे ऐसा लगा कि उस स्थान पर पहुँचने से जो परेशानी उठानी पड़ी वह सभी का मुझे इनाम मिल गया हो। हैम्पटन स्कूल के प्रांगण में पहुँचते, पहुँचने के तुरंत बाद कक्षा में प्रवेश के लिए कार्य, कोई कार्य प्राप्त करने के लिए मैं मुख्य अध्यापिका के समक्ष प्रस्तुत हुआ। इतने समय तक बिना भोजन, स्नान और कपड़ों के बदलने के कारण वास्तव में उन पर प्रतिकूल नहीं, अनुकूल प्रभाव नहीं डाल सका। मैंने तुरंत पहचान लिया कि उनके मस्तिष्क में मुझे प्रवेश लेने के लिए संदेश था, संदेह था। कुछ समय तक उन्होंने मुझे प्रवेश के लिए तो मना कर दी, ना ही लेने के लिए ना तो मना ही किया और ना ही मेरे पक्ष में कोई निर्णय लिया। मैं फिर भी पीछे पीछे फिरता रहा। मेरी योग्यता के अनुसार योग्यता के अनुसार हर प्रकार का, प्रकार से उन शिक्षिका को मैं प्रभावित करता रहा। इसी बीच मैंने उन्हें अन्य विद्यार्थियों को प्रवेश देते हुए देखा। इससे मेरी परेशानी और बढ़ गई। मेरे हृदय की तीव्र इच्छा थी कि मुझे भी यदि अपनी योग्यता दिखाने का एक अवसर मिल जाए तो मैं इन विद्यार्थियों का समान ही अच्छा कार्य करके दिखा सकता हूँ। कुछ घंटे गुजरने के बाद मुख्य अध्यापिका ने मुझसे कहा, बगल के संगीत के कमरे में सफ़ाई की आवश्यकता है, झाड़ू लो और इसे साफ़ कर दो। मुझे ऐसा लगा मुझे अवसर मिल गया है। मैंने किसी आदेश को पहले कभी इतनी प्रसन्नता से स्वीकार नहीं किया था। मैंने संगीत कक्ष को तीन बार झाड़ू लगाई, फिर मैंने झाड़ने का कपड़ा उठाया और चार चार बार पोछा लगाया। उन्होंने काफ़ी अच्छी तरीके से, पूरी अच्छी तरह से उस कमरे को साफ़ किया। मेरा यह विचार था कि काफ़ी हद तक मेरा भविष्य उस पर निर्भर करता है।
जो कमरे को साफ करके अपनी अध्यापिका पर छोड़ूंगा। जब मैंने अपना कार्य पूरा किया तब मैंने मुख्य अध्यापिका को बताया। वह अमेरिका के उत्तरी राज्यों में रहने वाली एक महिला थी जो जानती थी कि धूल कहाँ हो सकती है। वह कमरे में गई और फर्श तथा अलमारियों का निरीक्षण किया। फिर उन्होंने रुमाल निकाला और दीवारों को लकड़ी के काम पर, मेज तथा बेंचों पर उसे रगड़ा। जब उन्हें फर्श या फर्नीचर पर धूल का एक कण भी नहीं मिला तब उन्होंने धीरे से कहा, मेरा विचार है तुम्हें भी इस विद्यालय में प्रवेश मिलना चाहिए। इस प्रकार इस पृथ्वी पर सबसे प्रसन्न व्यक्तियों में से एक था। कमरे को झाड़ू, कमरे की झाड़ू मेरा विद्यालय की परीक्षा थी। तब से मैंने अपनी परीक्षाएं पास की हैं, किंतु मैंने सदा यह अनुभव किया है कि यह सर्वोत्तम परीक्षा थी जो मैंने पास की है। बच्चों, हमसे यह शिक्षा, इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि शिक्षा प्राप्त करना हमारा पहला कर्तव्य है। हमें जैसा भी हो हर हाल में शिक्षा प्राप्त करनी चाहिए, अच्छी अच्छी चीज़ों को सीखना चाहिए शिक्षा के माध्यम से। इसमें बच्चों कुछ कठिन शब्द अर्थ दिए गए हैं, जैसे अभिलाषा, इच्छा, प्रेरित, उत्साहित, स्वीकृति, अनुमति, ये दिए गए हैं जो कि आपको एक बार देखने हैं और याद करने हैं। आपके ये अभ्यास क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं जो कि आपको आपके साप्ताहिक गृह कार्य में दे दिए जाएंगे। धन्यवाद।